आज हमने देखा कि जेम फिनेंशल की वज़ासे मारकेट का सेंटीमेंट खराब हुआ एक समय पर जेम फिनेंशल को लेकर जो खबर आई उसने मारकेट में मिटकेट स्मॉल कैप की तो हालत ही खराब कर दी थी अगर हम देखें तो ये खबर पहली बार नहीं आई है अगर हम देखें तो पिछले कुछ जिनों में लगातार फ्रैंस से जुड़ी कामपनियों पर खराब खबरे आ रही है पहले ये सिलसिला शुरू आता पेटीम से उसके बाद इंडिया इंफो लाइन पर अब जेम फिनेंशल पर गाज किरी जो पैसा लगता है मान लीजे एक बड़ा निवेशक एचनाई इस कैटिगरी का अगर 10 करोड रुपया लगाना चाहता है और वो उसके पास किवल 1 करोड रुपया होता है तो RBI का कहना है कि जेम फिनेंशल ने अपने निवेशकों को एक तरह से इंस्टिगेट किया कि वो जादा से जादा पैसा लगाए आई पियों में पैसा लगाए जिससे कि उनकी जो 9 करोड की जो डेफिसिट फंडिंग है वो जेम फिनेंशल से ले 9 करोड रुपय की फंडिंग जेम फिनेंशल ने दे दी उसके अगेंस में पावर अफ एटॉर्णी ले लिया पावर अफ एटॉर्णी में उन्होंने डीमेट एकाउंट बैंक एकाउंट और एप्लिकेशन है सब ही को कंट्रोल जेम फिनेंशल ही कर रहे थे अब RBI का यह कहना है कि यह प्रोसेस गलत है जबकि जेम फिनेंशल का कहना है कि यह प्रोसेस बिल्कुल सही है इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि सेक्टर में यही प्रैक्टिस चल लही है और P.O.A. लेना कोई भी गलत चीज नहीं है हम RBI के स्पेशल जो उनकी इंवेस्टिगेशन होगी उसमें भी हम पूरा साथ देंगे लेकिन इस प्रोसेस में अगर हम देखें तो रिटेल निवेशक को क्या इंपक्ट पर सकता है रिटेल निवेशक को यह इंपक्ट परता है जनरली कि जब इस तरह से फंडिंग आती ह है एक करोड रुपे वाला निवेशक जब 10 करोड रुपया लगाता है तो यह एक आर्टिफिशल मनी आती है मार्केट में जिसकी वज़ासे आप देखते होंगे कि IPO में जो सब्सक्रिप्शन होता है वह 8 गुना 10 गुना तक बढ़ जाता है और बहुत सारे लोगों को 500% तक भी लिस्टिंग चले जाते हैं उनका कोई भी फायदा निवेशक को नहीं मिला तो इस चीज को रोकने के लिए RBI कदम उठा रही है और अगर हम देखें तो इसमें एक चीज और भी है कि डिटेल निवेशक के लिए सबसे बड़ी मुसीबत की बात यह होती है कि उसक एक करोड का निवेशक 10 करोड की एप्लिकेशन मनी डालता है तो अगर IPO की लिस्टिंग अच्छी होती है तो वो तो गेन कमा लेता है वो किस तरह से कमाता है कि वो प्रिंसीपल एमाउंट जो कि उसने लोन की तौर पर लिया था मानलीजे 9 करोड रुपे का उसने लोन लिय तो यह एक कहीं ना कहीं यह एक ड्रॉबेक था जो IPO मार्केट में काफी समय से चल रहा था जिस पर आज RBI ने सक्त कदम उठाया अब यह देखना होगा कि यह पूरे सेक्टर पर सक्त कदम उठाया जाएगा या यह एक ही GM Financial तक ही सीमित रहेगा हाला कि GM Financial का जवाब जो उन प्रॉबेक